नमस्कार दोष्टों, आपका ध्रमिंट्री किपा हैल्थ सांट्र बें बहुत बहुत सवागत। में दोस्तों को आज किसी चीज के बारे में बता रहा हूं मैं उस चीज को करते सबी लोग हैं लेकिन उसको प्रयोग करने का दिवा दिखा लोगों को इसके बारे में जानकारे नहीं हैं तो दोस्तो इसके प्रयोग से ना जाने आपको कितने फाइदे होंगे वो मैं आपको गनाऊंगा और उस चीज़ को आपने कैसे प्रयोग में लेना है यह आप इस वीडियो के माज़ियों से जानेगे दोस्तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें अगर कोई नया ध्यक्ती हमारे वीडियो को देख रहा है तो भी वो कृपया हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें दोस्तो चना काले चनए सबी लोग खाते हैं लेकिन काले चने को कैसे खाया जाता है यह आज आप इस वीडियो के माज़ियम से देखेंगे तो इसकी जो फाइदे हैं और रुपसान हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा तो क्रिपया शुरू से लेकर के एंड तक आप इसको बराबर देखिए कांटीमिन देखिए स्कीप ना करें अधुरी बाताय रहा जाती हैं तो दोस्तो सबसे पहले जो चने का खाने के फाइदा है तो दोस्तो इसके अंदर भरपूर मातरा में प्रोटीन है प्रोटीन इसके अधर भरपूर मातरा में पाए जाता है फाइबर इसके अंदर पाए जाता है कार्बो हाइड़ेट इसके अंदर पाया जाता है और बहुत सारे आईरन बगारा जो भी ऐसे ऐसे विटामिन हैं कि आपकी सिर्पों को फाइदा देने वाले हैं अब इसके बाद बात आती है दोस्तों ये ये किन-किन बुमारियां में आपको फाइदा करता है जिन लोगों को क्षोन की कमी है उसको पूरा करता है और इसके अंदर अत्यधिक मातरा में फाइबर होने से ये भ्यक्ती की शूगर को ठीक करता है कंट्रोल करता है क्योंकि इसके अंदर फाइबर बहुत जैसे सुबह कसर्द करते हैं या जिम जाते हैं कि लिए बहुत जुनी है कि इसको कैसे खाना है ये तरिका जो है आप लोग सभी को शेयर करना तब इससे आपको पता लगएगा कि मैं आगया गोर रहा हूं और इसके आपको कितने फाइदे होने वाले हैं हडियों को मिल्बूत करता है हडियों को मिल्बूत करता है सारे रिक बल्वपन करता है और जैसे इसके अंदर किसी को खून की कमी है उसको पूरा करता है तो जिन लोगों को कमर की दर्द है गुटने का दर्द है ये सभी लोग जो है इसका फाइदा लेश्क पे है अब काला लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि यह से बहुत करता हैं, जब किसी की बच्चा पैदा होता था तो उस वक्त की जमाने में जैसे हमारे टाइम में यह अंकुरित जो चने हैं कि यह जाते हैं और साथ में दिये जाते तक गुड़ उनको गुड़ के साथ लेड़ा जाता था और अखिन इसी को ये एक जासे मतलब खुशी जाहिर करने के दिए जासे हम किसी को लड़ूए उस देते हैं तो इसको खाने का तरीका क्या है तो कम से कम आपने दो पानी चंदर और उसको खा जाते हैं लेकिन इसका जो प्रसक्स अ है जम तक चना अंकुर्णी नहीं हो जाता तब तक आप इसका प्रयोगस करें उसको अंकुर्ण करने के दो दिन त्रीके हैं अगर आप मिटे के अंदर इसको अंकुलिट करते हैं जैसे साफ सुत्री मिटी हो अगर उसके अंदर आप उसको अंकुलिट करते हैं धो के आप इसका प्रियों करें या आप चुन्नी के अंदर धगो करके उसको रख दीजिए बाद में इसको छेटे मारते रहें या किसी भी त्रिके से आप कर सकते हैं लेकिन दूर से में आपको मोटे तोर पर बता रहा हूं अंपुरित करें पानी में नभोए क्योंकि दोस्तों जो अगर आप कोई विभोके चने खाता है तो तो उस पानी को भी पीजाएं क्योंकि उसके अंदर भी बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं ज हासी की समस्य हो जाती है वो भीए होए चने का फानी जो है उनके दिsalम उसके बाइब इसके बादा है दोस्तों के कि जब आप चनेखाएगे तो क्या करेंगे उसके साथ हाप उंक्नियर जब चने खाएगे उसके साथ बुल खाएगे इसका यही अक प्रबाव होता है कि या दस्त की समस्य हो जाती है लेकिन अगर आप एक समान्या इसको जितना दो तिन चम्मच वाप बिलेंगे अगर आप उतने खाएंगे तो दोस्तों ना आपको और ग्याश करेंगे ना ही आपको दस्त लेंगे लेकिन इसकी साथ यह है कभी भी दोस्तों इध्यान कियेगा बहुत सारी लोग जो है अंकुलित मुंग खाते हैं दूसरे कोई अंकुलित अनाज खाते हैं अंकुलित अनाज जो है या भियोया हुआ अनाज जो है कभी भी खाना हो तो दोस्तों के साथ गुड जरूर खाएं या बरसाद में जैसे गुड़ जो होता है वो माश्यर के कारण पतला हो जाता है यानि कि वो असानी सिल्य बिढ़ जाता है तो अगर गुड़ ना लिवेड़ सकें तो आप डिरेक्टली भी गुड़ उसके साथ खाते रहें जैसे आपने एक चमच अंकृत इसका चने का खा तो एक लली कम से काम उसके बाद आप गुड़ की जूरूर खाएं दोस्तों जो लोग स्वस्ट हैं और स्वस्ट रहना जाते हैं दोस्तों जो लोग डाइटीश से ड़ते हैं दोस्तों अब इस चीज को खाना सुरू कर दें और जो त्रिका मैंने बताया तो आपको करदे करेगा तो जैसे की चनले में कार्बो हाइड्रेट होता है तो कार्बो हाइड्रेट जो है वह हमेसा शुगर में करवर्ट होता है तो जब कभी भी आपने दूद को बॉयल किया अगर आप उसके अंदर शक्कर डालेंगे तो दूद नहीं भटेगा कहने का मतलब है कि जो दूद है वो आपके कार्बो हाइड़ेट को नस्ट कर देगा जितनी जूरूट है उतना ही वो आपको कार्बो हाइड़ेट मिलेगा लेकिन गुड जो है हमेशा जासे हम दूद को करते हैं गुड डाल देते हैं तो दूद भट जाएगा अगर शक्कर डालेंगे तो दूद नहीं पढ़ेगा कहने का मतलब यह है कि अगर कोई शुबर वाला पेशेंट भी अगर इस तरह से खाता है तो खा सकता है इसमें कोई दोर आ रही है लेकिन गुड अच्छा होना चाहिए तो दोस्तों यह थे अंकुल चाने के बेता सा फाइदे आप इसको कर सकते हैं और इसके अंदर जो भी फाइदे वाली चीज़े हैं बहुत को पूरा उसमें फाइदा मिलेगा और जो मैंने नुक्सान की बात की थी तो नुक्सान जो है अगर आप बिना गुर के ख जुक्सानi के लुक्थरAND जो बात की बात की जुक्त बात की बात की लुकसान जो मैंने के खाबने जो द有िम पायो कर रम हाइदे दित। आंदू जो खाला जाएदे कई।